इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जब से ये बना है तब से ये दो ऐसे तगड़े तगड़े भूकंप झेल चुका है, जिस भूकंप की वजह से पूरे गांव के अच्छे अच्छे घर गिर गए, लेकिन ये अभी भी टिका हुआ है। तो कुछ इस तरह से बन रही है आज की सुबह के नाश्ते के लिए चटनी। और आज का जो व्यू है वो तो मतलब शानदार ही है, गजब। आपको दिखाता हूँ कुछ ऐसा। और आज का जो सामने वाला है वो काफ़ी हद तक जो है क्लियर हो रखा है। और इधर भी पूरी है बर्फ़ बारी, क्योंकि कल रात को कल जो बारिश हुई बहुत ज़्यादा, उसकी वजह से जो है सब जगह बर्फ़ से कवर हो गया। और सामने भी आज इतना बढ़िया जो दिख रहा है आज, क्या ही बताऊँ, शानदार ज़बरदस्त। आप इमेजिन कर सकते हो कमरे में जब ऐसा दिख रहा है तो सामने पे कैसा दिख रहा होगा। सो गाइस नमस्कार and welcome back to another video. और स्वागत आप सभी का फिर से एक और नई वीडियो में, क्योंकि आज आसमान साफ है और सुबह के 8:30 हो रहे हैं। आज है तारीख 8 मई। चलिए कुछ इस तरह से आज के दिन की शुरुआत है, उसके बाद नाश्ता करते हैं। मैं अभी आया हूँ इधर गेस्ट के पास, क्योंकि कल रात को जब इनको डिनर दिया था उसके बाद जो बर्तन वगैरह था वो वापस नहीं लेके गए थे, क्योंकि अभी इनको नाश्ता भी देना है, तो इसीलिए जो हॉट केस वगैरह है वो चाहिए। उसके बाद हम लोग नाश्ता करेंगे और उसके बाद आज का आगे का दिन। चलिए मक्खन। तो इतना अच्छा नाश्ता करने के बाद बढ़िया सी सुबह की शुरुआत के साथ आज भी अभिराज, देवराज और रजनीश आए। हम लोगों ने सोचा कि थोड़ा सा जो पंचपुरा है जो मैंने आपको दिखाया था पिछली वीडियोस में, उसको थोड़ा एक्सप्लोर किया जाए। तो अभी हम जा रहे हैं वहीं। अभी मैं बताऊंगा आपको इस घर के बारे में और इस घर की हिस्ट्री के बारे में। तो मेरे सामने आप देख रहे होंगे पंचपुरा, और इसको पंचपुरा क्यों बोला जाता है और इसके पीछे क्या हिस्ट्री है और क्या है, पूरा हम आज अंदर से देखेंगे। और ये भी आप लोग देख रहे होंगे। तो सबसे पहले तो मैं इसको बता दूं कि पंचपुरा इसे क्यों कहा जाता है। तो पंचपुरा इसे कहा जाता है क्योंकि इस पर 5 मंजिल है, 1, 2, 3, 4 और 5। इसको तकरीबन 550 साल इस घर को हो चुके हैं। ये जो हमारी राणा फैमिली है रैथल में, तो ये हमारा ही है, हमारी राणा फैमिली का, और सबसे बड़ी फैमिली हमारी है इस गांव में। मेरे पापा का जो बचपन है वो बताते हैं कि उनका बचपन जो है यहीं गुजरा है। जब दादा और बूढ़ा वगैरह सब हुआ करते थे तो सब लोग यहीं रहते थे। ये इसको कहते हैं कुठार। तो पुराने घर के साथ में एक कुठार ज़रूर होता है, आप लोगों ने अगर देखा होगा। वैसे हम लोग तो कुठार ही बोलते हैं, अलग अलग जगह अलग अलग चीज़ बोलते हैं। तो ये इसलिए होता है कि इसमें हम लोग अनाज वगैरह स्टोर करते हैं। और इसके अलावा जो ये चेन है, इस चेन के बारे में आपको थोड़ा सा बता दूँ कि इसके बीच में एक घंटी हुआ करती थी, और इस चेन का जो एक पार्ट है वो इस कुठार के जो दरवाजे पे लगा हुआ होता था, क्योंकि अगर रात को बाय the way लोग अगर वहाँ सो रहे हैं और रात को कोई चोर वगैरह आ गया और दरवाज़ा खोलने की कोशिश करी, क्योंकि रास्ता जाने का केवल एक ही है, खिड़की वगैरह कुछ नहीं है, एक ही दरवाज़ा है और छोटा सा दरवाज़ा है। अगर कोई जाने की कोशिश करता है तो दरवाज़ा हिलेगा तो चेन भी हिलेगी और चेन हिलेगी तो घंटी बजेगी। कुछ ऐसा फैक्ट था। और अब हम जाएंगे इस घर के अंदर। शुरुआत है नीचे वाले फ्लोर से। पंचपुरा के हर फ्लोर पे एक एक रूम है और ये पहला, ये कुछ पत्थर की सीढ़ियाँ। इस पूरे घर में केवल 3-4 चीज़ें ही यूज़ हो रखी है, एक तो लकड़ी और दूसरा पत्थर और तीसरी मिट्टी। तो फर्स्ट फ्लोर पे हम आ गए, नीचे ग्राउंड फ्लोर था। और ये छोटी छोटी जो खिड़कियाँ हैं ये इस वाले फ्लोर में, ये एक रूम, ऐसी कुछ यहाँ की सीढ़ियाँ। अभी हम पहुँच चुके सेकंड फ्लोर पे। थर्ड फ्लोर से कुछ ऐसा व्यू, नीचे इतना बड़ा चौक है, साथ में मेरे रजनीश, देवराज और अभिराज। तो ये रूम है, अब टूर का काम कर रहा है।
और अब हम जाएंगे चौथी मंजिल पर।
ये अभी ये घर पूरा खाली है क्योंकि टाइम के साथ साथ जैसे जैसे फैमिली बढ़ती गई वैसे वैसे मतलब लोग भी बढ़ते गए, तो जगह थोड़ा सा कम पड़ी, तो लोगों ने अपने अपने घर सेपरेट बनाए, तो इसीलिए फिर इसको जो है खाली छोड़ दिया गया। ये अभी हम लोग इस वाले फ्लोर पे हैं, चौथी मंजिल पे। तो इसका ये चौथी मंजिल से कुछ ऐसा व्यू, यहाँ से सामने himalya और पूरा ऐसा व्यू, वो हमारा घर, ये भी अब बड़ा ही शानदार व्यू। चारों तरफ एक ऐसी गैलरी है जो कि इस चौथी मंजिल के चारों ओर ऐसे घूम के जा सकते हैं हम लोग। पिछले कई सालों से यहाँ पे हज़ारों की मात्रा में जो है टूरिस्ट आ चुके हैं और इस घर को देख चुके हैं। आप अगर गूगल करोगे पंचपुरा 500 ईयर ओल्ड हाउस तो आप लोगों को कई सारी जो फोटोज़ हो, चाहे स्टोरीज़ हो, चाहे आर्टिकल्स हो, व्लॉग्स हो, दिख जाएंगे। और इसके साथ साथ जो लास्ट फ्लोर है उसके लिए यहाँ पे एक छोटी सी सीढ़ी हुआ करती थी, तो वो सीढ़ी अभी है नहीं, तो अभी हम पाँचवें ऊपर सबसे लास्ट में नहीं जा पाएंगे। लेकिन ऊपर से जो व्यू है कुछ ऐसा दिखता है। और इसके पीछे वैसे बहुत बड़ी हिस्ट्री है, तो हिस्ट्री तो हम आपको एक दिन इत्मीनान से बैठ के सुनाएंगे। अब हम चलते हैं यहाँ से नीचे की ओर। हिस्ट्री कुछ ऐसी है, वैसे थोड़ी थोड़ी शॉर्ट शॉर्ट में बताता हूँ। हिस्ट्री कुछ ऐसी है कि ये जो घर है ये राणा गंभीर एक भड़ हुआ करते थे, जो हमारे पूर्वज थे, उनके नाम पे ये जाना जाता है। तो राणा गंभीरू एक बहुत बड़े भड़ थे, उनसे पहले उनके भी पूर्वज आए थे यहाँ पे, बट पॉपुलर ज़्यादा राणा गंभीरू ही हुए, तो उनके नाम से ये घर जाना जाता है। वो अभी मैंने थोड़ा सा शॉर्ट शॉर्ट में आप लोगों को बताया, एक दिन एक पूरी डिटेल्ड वीडियो इसके बारे में बनाएंगे, तो आप भी आइए कभी घर को एक्सप्लोर करने, काफ़ी शानदार घर। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जब से ये बना है तब से ये दो ऐसे तगड़े तगड़े भूकंप झेल चुका है।
जिस भूकंप की वजह से पूरे गांव के अच्छे अच्छे घर गिर गए, लेकिन ये अभी भी टिका हुआ है। इसी वजह से घर काफ़ी पॉपुलर भी है। तो I hope कि आप लोगों को भी पसंद आया होगा और अगर आप लोगों को एक्सप्लोर करना हो तो आप आ सकते हैं यहाँ पे।
तो मेरे हाथ में आप देख रहे होंगे ये कुल्हड़, इसमें हमने चाय पी थी। तो इसका मैं सोच रहा हूँ कि इस कील से इसमें छेद करके और इसमें कुछ जो है बोया जाए। तो चलिए एक्सपेरिमेंट करते हैं।
अब छेद तो हो गया इसमें, अब इसमें लगाते हैं एलोवेरा। और ये है छोटा सा एलोवेरा और इसको हम करेंगे इसमें प्लेस।
इसमें थोड़ा है चटे में उसको मारते करना है अभी।
तो अभी फ़िलहाल हमने इसमें छोटा सा एलोवेरा लगाया है, देखते हैं ये 2-4 दिन बाद अगर थोड़ा सर्वाइव कर लेता है तो ठीक है, हम और ट्राई करेंगे क्योंकि हमारे पास और मटके हैं। या सुबह मैंने इसमें एक छोटा सा राजमा लगाया था, देखते हैं अगर ये एलोवेरा जो है सर्वाइव करता है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे पहले से ही बहुत सारा एलोवेरा लगा रखा है। तो इस पे से मैंने छोटा सा निकाला और इसमें जो है लगा दिया। कुछ इस तरह से मैंने एलोवेरा उस कुल्हड़ में लगाया। तो देखते हैं 1-2 दिन बाद अगर वो सर्वाइव कर लेता है तो। हमारे पास और भी कुल्हड़ पड़े हुए हैं बहुत सारे। वाइज फिर आइडिया कुछ चेंज करना पड़ेगा। लगभग 1:30 बज चुके हैं, बारिश फिर से शुरू, वही मौसम रैथल का जैसा रहता ही है। आज थोड़ा सा लेट में बारिश हुई, ये थोड़ा सा सही हुआ दिन भर क्योंकि अच्छी धूप थी। तो आज के लिए इस वीडियो के लिए आज इतना ही। Thank you so much for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप सभी से ऐसी ही एक और नई वीडियो के साथ। तब तक बाय बाय, टेक केयर, घर पर रहें, स्वस्थ रहें, बाय बाय।